Welcome friends, once again welcome you at MPS Motivators, a unique platform for online classes, and myself mukeshkumarpandey। एक बार पुनः CTET passage test के साथ आप सभी के लिए हाजिर हूं and it is the part number 2। Today session part number 2 for CTET passage test. कल के प्रीवियस सेशन में that was the part number 1, उसमें हमने डिस्कस किया था और CTET के लिए जो passage टेस्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जिसमें से लगभग 7 टू 8 क्वेश्चंस आते हैं, उसके बारे में हमने जिक्र किया था, कुछ ट्रिक्स बताए थे एंड लगभग वैसे ट्रिक्स की जानकारी आप सभी को दी गई थी वीडियो के माध्यम से, जिसको फॉलो करेंगे definitely a lots of fruitful knowledge आपको मिलेगा for your preparation for the CTET examination. And today it is the part number second and it is the final part. आज हम CTET के passage टेस्ट को सॉल्व करने के लिए कुछ और ट्रिक्स के बारे में जानकारी आपको देंगे, बताएंगे। So passage test how to solve, कैसे सॉल्व किया जाए। फ्रेंड्स, हमने लास्ट एंड प्रीवियस क्लासेस में आपको बताया था passage test that is also called unseenpassage. Passage test, unseenpassage, दोनों में से कोई भी नाम ले सकते हैं। और जो CTET एग्जामिनेशन के लिए 8 मार्क्स, अगर सिंगल passage टेस्ट रहेगा तो 8 मार्क्स रहेगा, 8 क्वेश्चंस रहेंगे। अगर दो passage टेस्ट दे दिया तो लगभग 15 मार्क्स, 14 टू 15 मार्क्स श्योर है कि दो passage टेस्ट के बदौलत आपको मिलेंगे। कल प्रीवियस क्लासेस के आधार पर मैंने जो बताया था कि passage टेस्ट जो होती है, passage जो होता है that is related to any topic, that is related to any event, that is related to any types of circumstances of our society. किसी भी प्रकार के टॉपिक से जुड़ा हो सकता है जो लगभग 20, 25, 30 सेंटेंसेस के आसपास लिखा जाता है और जो किसी भी मैटर, किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी प्रकार के आर्टिकल से रिलेटेड हो सकता है। इसमें कोई हम श्योर नहीं है, हम इतना आपको नहीं कह सकते हैं कि जो passage टेस्ट आपके CTET एग्जाम के लिए आएगा वो किस आर्टिकल से रिलेटेड होगा, किस सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा, ये कोई नहीं बता सकता है। इट इज क्लियर, यह स्पष्ट है कि कोई नहीं बता सकता है कि वो किससे रिलेटेड होगा। हाँ, वो रिलेटेड हो सकता है एजुकेशन से, science, universe, our society, farmers, teachers, students and a mixing of different types of agenda, topics, current affairs, किसी से भी रिलेटेड हो सकता है फ्रेंड्स।
एंड यह सबसे कठिन होता है। passage को हल करना कठिन because it is the test of your mind, आपके माइंड का टेस्ट होता है और आपको अपनी पूरी ताकत इसमें झोंकनी पड़ती है। सबसे प्रमुख तो बात यही है कि passage टेस्ट को सॉल्व करने के लिए आपकी अंग्रेजी में जितनी भी ताकत है, आपने अंग्रेजी में जितनी भी नॉलेज ऑब्टेन की है, प्राप्त की है, पूरे नॉलेज को एक बार फोकस करना पड़ता है passage पर, पूरे नॉलेज के आधार पर। आप कितना पढ़े हैं, इंग्लिश में क्या जान रहे हैं, आपके पास इंग्लिश का क्या नॉलेज है, उन सब का निचोड़ आपको रखना पड़ेगा passage टेस्ट को सॉल्व करने के लिए। ये फाइनल निचोड़ हुआ क्योंकि इसमें कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई ट्रिक्स नहीं है, कुछ लाइंस हैं जिन लाइंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। You may suppose, आप यह सपोज कर सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं कि यह एक प्रकार का फॉर्मूला है जिस फॉर्मूला के तहत हमको चलना होगा और फॉर्मूला के तहत चलने पर हमारे passage टेस्ट को कंप्लीट करने में मदद मिलेगी। मैंने अपने लास्ट क्लासेस में कुछ ट्रिक्स लिखे थे, चलते हैं लुक ऑन द बोर्ड। आज भी कुछ ट्रिक्स मैं आपको लिख रहा हूं, बता रहा हूं, जो आपके passage टेस्ट को सॉल्व करने में बहुत हद तक आपको हेल्प करेगा और आपको फायदा होगा। सो चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर गौर करते हैं फ्रेंड्स। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स सबसे फर्स्ट चलते हैं जो passage टेस्ट के लिए कुछ जरूरी स्टेप्स हैं। सो फ्रेंड्स, passage टेस्ट को क्रैक करने के लिए, passage टेस्ट में दिए गए प्रश्नों को पूरी तरह से हल करने के लिए knowledge of synonyms and antonyms of English language, अंग्रेजी में सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स पर आपका कमांड होना चाहिए, इसका ज्ञान, वर्ड्स का स्टॉक आपके पास होना चाहिए। ये सबसे महत्व का चीज है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं समानार्थक शब्द एंड विपरीतार्थक शब्द, जो हिंदी लैंग्वेज को हमको बहुत ही आसान कर देता है। ठीक उसी तरह से अंग्रेजी के passage को सॉल्व करना है तो सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स के नॉलेज, या कह सकते हैं कि उन वर्डों पर आपका कमांड डेफिनेटली होना चाहिए। A large number of words you must remember, हर वक्त आपको याद रहना चाहिए। Now the point number second.
So friends, this is the second step, this is the second tricks, knowledge of idioms and phrasal verbs. Idioms and phrasal verbs of English you must remember. Passage test को सॉल्व करना है आइटम्स एंड फ्रेजल वर्ब्स का। अंग्रेजी में a large number of words आपको एकदम याद रखना ही पड़ेगा, कोई दूसरा उपाय नहीं है। किसी गलत फहमी में नहीं रहिए। ये first and second, synonyms and antonyms, idioms and phrasal verbs, इन सब का नॉलेज या कहें कि इन सब का स्टॉक आपके माइंड में कंप्लीट होना चाहिए friends. Now the point number third, and this is the important point, one word substitution. अनेक शब्दों का एक शब्द जो आप सुनते हैं हिंदी में, उस वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यहां पर भी लागू होता है। English it is also a language just like Hindi and Sanskrit. तो हिंदी संस्कृत में जैसे passage टेस्ट आपको मिलता है, सिमिलरली इंग्लिश में भी होता है और वही पैमाना यहाँ भी लागू होता है। अनेक शब्दों का एक शब्द, इस पर भी आपको पूरा कमांड करना पड़ेगा। एंड कल प्रीवियस क्लासेज में मैंने जो आपको ट्रिक्स बताए थे, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, उन तीनों को लेते हुए एंड आज के tricks, and finally the fourth, it is the last tricks to solve the passage test. ये फोर्थ नंबर जो ट्रिक्स मैंने लिखाए हैं, ये आपके पूरे अंग्रेजी का सारांश, आपके अंग्रेजी का सारांश यानी पूरे अंग्रेजी में आपका जितना भी अनुभव है, अंग्रेजी में आप अब तक जितना भी अनुभव प्राप्त किए हैं, जितना भी ज्ञान अर्जित किए हैं, उसकी पूरी ताकत आप passage में लगा दीजिए।
So friends, passage test को सॉल्व करने के बाद अगर सिंगल passage तो 8 मार्क्स, passage अगर 2 टाइम्स 2 दे दिया तो 15 मार्क्स, और passage टेस्ट को बिना सॉल्व किए हुए इंग्लिश में आप पास कर नहीं सकते हैं। यह पैनेसिया है, कह सकते हैं कि रामबाण है। तो इस रामबाण को जरूर आप ग्रहण करें और इसके जो ट्रिक्स बताए गए हैं उन ट्रिक्स को फॉलो करें। It is the part number second. हमारे प्रीवियस क्लासेस में मैंने पार्ट नंबर 1 बताया था जिसमें कुछ ट्रिक्स लिखे थे passage टेस्ट सॉल्व करने के लिए for CTET examination, and today it is the part number 2। आशा करते हैं पार्ट 1 एंड पार्ट 2 दोनों के कॉम्बिनेशन के बाद आपके CTET के passage टेस्ट के लिए आपकी प्रिपरेशन और स्ट्रांग होगी। आप फॉलो करें हमारे ट्रिक्स को। You must subscribe our channel MPS Motivators, a unique platform for online classes. And, uh, just like passage test, CTET के एग्जामिनेशंस के लिए हमारे कमिंग वीडियोस में आपको हर प्रकार के knowledge and matters and subject से related A to Z knowledge provide किए जाएंगे। You must like, share and subscribe our video, our channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नेक्स्ट टॉपिक्स के साथ for CTET examination. Now thank you, thank you very much.